क्वेश्चन नंबर 120 की बात करते हैं। इसमें बोला है कि कॉस ए का वैल्यू अगर कॉस ए का वैल्यू अगर साइन स्क्वायर ए है तो ये जो खतरनाक सा चीज़ दिख रहा है इसका वैल्यू अगर वन है तो हमें a plus b plus c बताना है। ट्वेल्व टेन एट सिक्स ऐसा पावर है। तो ये जो कॉस ए का वैल्यू साइन स्क्वायर ए दिखा, हम सोचेंगे सभी जगह साइन है, है ए कॉस, कैसे चलेगा भाई? स्क्वायर कर दिया तो कॉस स्क्वायर ए का वैल्यू आ गया sine to the power four a. Cos square A क्या होता है? One minus sine square A. तो अभी अपने पास आ गया one minus sine square A का value sine to the power four A. यहां से मिल जाएगा आपको sine to the power four A plus sine square A, value है वन। हमें ट्वेल्व चाहिए, ट्वेल्व के लिए अगर इसका क्यूब कर ले तो काम हो जाएगा, बोलेंगे हाँ, तो क्यूब से वन आ गया। इधर आ गया ए क्यूब मतलब sine to the power twelve A plus three a square b, तो three times sine to the power ten a plus three a b square three sine to the power eight a plus का b cube sine to the power six a equal to one. अभी देखिए ए का वैल्यू क्या है कंपेयर करने से वन, बी का वैल्यू क्या है थ्री, सी का वैल्यू क्या है थ्री, तो A plus B plus C कितना हो गया सेवन, मतलब एम एस धोनी सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए। तो अगर ये वीडियो ने किसी भी तरह से आपको मदद पहुंचाई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पे सारे बेस्ट Pyq का सोल्यूशन मिलेगा आपको डिटेल में। और अगर हम यहाँ पे कोई कॉन्सेप्ट डिस्कस करते हैं तो उठाएंगे बेसिक से लेके जाएंगे टॉप तक। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए सॉल्यूशन के साथ और एक नए कॉन्सेप्ट के साथ।